अबे शटअप भाई, क्या बकवास गाना है ये, मतलब इससे बेकार गाना और krsna क्या बना सकता। लाइक krsna के पास पोटेंशियल है इतना बस बेस्ट गाने बनाने का, उसके पुराने गाने ब्लोइंग अप, नो कैप, इतने बैंगर्स गाने पड़े हुए हैं एंड वो फिर भी शटअप जैसे मिड, मतलब एक एल ट्रैक बना रहा भाई लिटरली। लेकिन हम ऐसा नहीं कह रहे, ना ही हम ऐसा मानते हैं। तो इस वीडियो के अंदर में प्रॉपर पहले हम रिव्यू और रिएक्शन करेंगे कि भाई ये लिटरली सच में krsna फैंस भी काफ़ी सारे बोल रहे हैं कि ये सच में एक मिड ट्रैक है एंड काफ़ी सारे लोग तो सीधा कह रहे हैं भाई krsna की साइड से एक, एक एल ट्रैक है, लिटरली एक एल मिड भी नहीं। तो देखो इस वीडियो के अंदर में टोटली इसी बात के ऊपर पे हम डिस्कशन करेंगे अपना एंड तो मैं कुछ ना कुछ सीखने एंड जानने को जरूर से मिलेगा। तो भाई वेट क्यों कर रहे हो, पूरी वीडियो एंड तक देख। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम बात करें krsna की साइड से, तो krsna ने ऑलरेडी बता रखा है कि इस एल्बम के अंदर में जो राइट now krsna है, मैं देखो एक चीज़ क्लियर करके तुम्हें बताता हूँ, अगर तुम में से जो krsna के पुराने फैंस है, डे वंस फैन है, देखो सबसे पहले एक चीज़, जो लोग इसे जज कर रहे हैं ना, तो सबसे पहले तुम ep का नाम पढ़ लो क्या है। अगर तुम अभी होला अमीगो खत्ता फ्लो इन जैसे वायरल ट्रैक्स सुन के अगर तुम krsna को जज कर रहे हो, जूता जापानी सुन के जज कर रहे हो कि ब्रो krsna क्या ट्रैक्स बना रहे हो, तो ब्रो ये ट्रैक्स तुम्हारे लिए है ही नहीं, क्योंकि ep का नाम देखो क्या है, ep का नाम है फॉर the day ones. जो krsna के पुराने फैंस है वो इस बात से बहुत अच्छे से रिलेट करेंगे कि ये जो शर्ट अप ट्रैक है ये अभी बनाया हुआ ट्रैक नहीं होगा, ये krsna ने ऑलमोस्ट एक से डेढ़ साल पहले बनाया होगा। एंड ये बात मतलब भाई ओल्ड और ओजीज को ऑलरेडी पता ही चीज़। देखो krsna को काफ़ी ज़्यादा मतलब फोर्स लोग कर रहे थे ना कि भाई krsna भाई कुछ तो निकालो, कुछ तो निकालो, एंड लाइक krsna ने निकाल दिया भाई फॉर the day ones अपने पुराने बंदों के लिए। मतलब लाइक जो हम जैसे ऑडियंस है ना, जिन्होंने कि krsna को इतने टाइम पहले से सुना है, तो भाई उनको ये सुन के और मज़ा आ रहा है। क्योंकि देखो मैं अगर अपना पर्सनल ओपिनियन बनाऊँ तो how you like me now ऐसे ट्रैक्स सुन के, कि कीप it real जैसे ट्रैक सुन के, और कुछ नाम बताता हूँ बियॉन्ड द मैट्रिक्स जैसे krsna के ट्रैक सुन के काफ़ी सारे लोग को तो ये नाम ही नहीं पता होगा पहले तो। तो इन जैसे ट्रैक्स को हम ऑडियंस ने काफ़ी ज़्यादा सुना है एंड हम ऑडियंस को बहुत अच्छे से पता है कि ये जो krsna का ट्रैक है ये काइंड ऑफ krsna के ओल्ड यंग प्रोस्पेक्ट वाली वाइब देता है मेरे को। यंग krsna जब आया था ना, जब krsna नया नया आया था, तो उस टाइम की वाइब मेरे को ये ट्रैक्स देते हैं। एंड मैं ही नहीं, कितने krsna के fan pages and like krsna fans खुद हैं जो कि इस बात से बहुत अच्छे से पता करेंगे। And for the day ones भाई जस्टिफाई करता है ये टाइटल। ऐसे बहुत कम ही रैपर्स होते हैं या फिर सिंगर्स होते हैं जो कि अपनी एल्बम ep निकालते हैं तो उसका टाइटल ऐसा रखते हैं जो कि उसकी पूरी ep एल्बम को जस्टिफाई करे। And krsna is one of those बंदा जिसने कि ep निकाली पूरी एंड ये ep पूरी जस्टिफाई कर दिया title for the day ones. जो डे वंस है उनको सुनते ये चीज़ क्लिक करेगी कि ब्रो ये krsna मतलब ये यंग प्रोस्पेक्ट वाली वाइब क्यों दे रहा है। लाइक मैं अपना बताता हूँ, जब krsna नया नया मतलब मैंने फर्स्ट टाइम krsna को सुना था, लाइक मैंने तो सुना था उसको कैसा मेरा देश सुना था, बट वो उस टाइम पे नहीं सुना था। मैंने सुना था I think 2018-19 में जब krsna थोड़ा पॉपुलर हो चुका था। एंड देखो उस टाइम पे krsna को सुना, फिर मैंने krsna के काफ़ी सारे पुराने गाने सुने, बियॉन्ड द मैट्रिक्स वगैरह सुने। तो देखो बियॉन्ड द मैट्रिक्स में जिस तरह की krsna के लाइन्स है, फ्लोज हैं, वो काफ़ी ज़्यादा सिमिलर मेरे को लग रहे थे। And for the day ones वाली लाइन ये बार बार मैं इसीलिए चीज़ दोहरा रहा हूँ क्योंकि लाइक ये जस्टिफाई कर रही है पूरे ep. काफ़ी सारे लोग कह रहे हैं मिड है, ये एल है। भाई देखो तुम्हारे ओपिनियंस अलग हो सकते हैं। krsna की साइड से मेरे को ep देखने मिली, ये मेरे लिए बड़ी बात है। अगर मैं एज अ फ़ैन देखूँ तो भाई मेरे को बहुत मज़ा आ रहा है।
दिल गार्डन गार्डन सा हो गया। देखो यहाँ पे मैं krsna को जज इसीलिए नहीं करूँगा क्योंकि उसका जो टाइटल है for the day ones for me वो जस्टिफाई करता है krsna की पूरी ईपी को। अगर लाइक krsna अगर वो नॉर्मली अभी कुछ लेटेस्ट बना के डाल देता तो कहीं ना कहीं होता कि यार krsna भाई आप बढ़िया कर सकते थे, बट इसका टाइटल ही जो है फॉर the day ones, तो भाई वो हाँ मतलब अब बोलने की जरूरत नहीं है। कोई बंदा अगर स्टार्टिंग में ऐसे बता दे कि ब्रो मैं रैप करने वाला हूँ, ठीक है, बट मेरे को उतना अच्छे से आता नहीं है एंड I am trying, तो जो लोग हैं ना वो सुनने के बाद उसे उस बिहाफ पे ही जज करते हैं। तो लाइक कोई भी नाम पढ़ने के बिहाफ पे ही जज करेगा तो उसके लिए तो भाई फिर हाँ।